Welcome to Shamy's World. मेरा नाम है शमंत। आज हम बनाएंगे टेस्टी टेस्टी मिर्ची का सालन। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक गरम कढ़ाई में तीन चम्मच सूखा नारियल डाल के थोड़ा कलर चेंज होने तक रोस्ट कीजिए। अब इसमें एक चम्मच जीरा, एक चम्मच धनिया, दो चम्मच तिल डाल के एक मिनट फ्राई कीजिए। अब इसमें रोस्ट और क्लीन किया चार चम्मच मूंगफली डाल के लो फ्लेम में एक मिनट फ्राई करके निकालिए। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। अब एक चम्मच तेल में एक कटा हुआ प्याज डाल के गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कीजिए। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और हमें आगे बढ़ाइए। अब इसमें दो चम्मच लहसुन, एक चम्मच अदरक, पाँच हरी मिर्च डाल के एक मिनट फ्राई कीजिए और स्टव ऑफ कीजिए। अब इसमें रोस्ट किया नारियल मसाला डाल के मिलाइए। अब इसमें आधा कप दही और थोड़ा पानी डाल के अच्छे से ग्राइंड कीजिए। अब पाँच चम्मच तेल में बड़ी मिर्च को सेंटर में स्लिट करके एक मिनट फ्राई करके निकालिए। अब उसी तेल में एक चम्मच राई, एक चम्मच जीरा, आठ से दस कड़ी पत्ता और सिर्फ थोड़ा प्याज डाल के फ्राई कीजिए। अब इसमें ग्राइंड किया मसाला डाल के मिलाइए। अब क्वार्टर चम्मच हल्दी डाल के मिलाइए। नमक स्वाद अनुसार और एक कप पानी डाल के लो फ्लेम में पाँच मिनट पकाइए। अब इसमें आधा कप इमली का पानी और फ्राई किया मिर्च डाल के मिलाइए और लो फ्लेम में पाँच मिनट पकाइए। अब इसमें एक चम्मच गरम मसाला, धनिया पत्ता, कड़ी पत्ता डाल के मिलाइए और एक मिनट पकाइए। टेस्टी टेस्टी मिर्ची का सालन तैयार है। आप भी बनाइए और मज़े से खाइए। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching Shamy's World. शुक्रिया।